दोसो आज की इस वीडियो में हम लोग discuss करेंगे एक English writer Oscar Wilde की लिखी हुई एक बहुत ही famous fairy tale, एक short story, The Happy Prince दोसो ये एक fairy tale है और इसको 1880s में लिखा गया था, 1880s में इसको publish करवाया गया था बहुत ही famous है दोस्तों, वैसे ये एक बच्चों की कहानी है, लेकिन बहुत ही interesting है, शुरू करते हैं इस कहानी की शुरुआत होती है एक बहुत बड़े statue से, एक मूर्ती जिस पर सोने का पानी चड़ा हुआ है ये statue इतना बड़ा है कि पूरा town देख सकता था इस statue को, और ये statue देख सकता था उस पूरे town को उस पर सोने का वर्क चड़ा हुआ है, अब उसकी आखे बनी हुई है नीलम की पत्थर से इंग्लिश में sapphires बूलते हैं घहरे नीले रंग का कीमती पत्थर और उसकी तलवार के हिल्ट पर रूबी लगी हुई है जो भी उस statue की पास से गुजरता है, उस statue की बहुत तारीफ करता है इस town के consulates जो थे, वो भी statue की तारीफ करते थे हाला कि इन सब को अपनी repetition बहुत प्यारी थी ये लोग हर उस चीज को ignore कर देते थे, जो इनके लिए beneficial नहीं होती थी तो ये लोग भी statue की तारीफ करते थे, अपनी repetition को बचाने के लिए एक दिन, एक swallow bird उड़कर यहाँ पर इस city में आती है ये bird एजिप्ट की तरफ जा रहा था, तो इसको एक read bird से प्यार हो गया था लेकिन वो read bird इसके साथ traveling पर नहीं आया, तो ये swallow aquila पड़ गया और यहाँ पर आकर ये इस statue के नीचे बैठ गया, ये statue है दोस्तो, happy prince का इसके नीचे बैठ गया, और rest करने लगा, अचानक इसने क्या देखा कि इसके उपर पानी आकर गिरा इसने देखा कि बारिश हो रही है, एतनी clear night में, कोई आस्मान में बादल नहीं है तब ही उसकी नजर बढ़ती है, happy prince के statue उपर, वो statue रो रहा था तो ये swallow bird उड़कर उसकी face के पास गया, और उसने अपने आपको introduce किया कि मैं swallow हूँ तो वो बोलता है मैं happy prince हूँ, उस happy prince ने उसको अपनी कहानी बताई उसने पूछा था कि क्यों रो रहे हो तो उसने कहानी बताई मेरा नाम happy prince है, मेरा बचपन इसी palace में गुजरा है, इसी महल के अंदर गुजरा है इसी garden की उची उची दिवारों के अंदर मैं खेला हूँ बचपन में मेरी life में मुझे हर type का pleasure मिला मुझे इस city की तकलीफों का एकदम पता नहीं था बिल्कुल अंजान था मैं city की तकलीफों से और जब मेरी death हो गई तो मेरी death पर ये statue बनाया गया आज जब मैं city की लोगों की तकलीफों को देखता हूँ तो दिल रोता है मेरा बात मेरा ये statue solid gold का नहीं बना हुआ मतलब इसके उपर परत चड़ाई गई है तो क्या तुम मेरी help कर सकते हो अब statue ने स्वैलो से पूछा कि क्या तुम मेरी help कर सकते हो कैसी help तो statue बोलता है कि city में एक lady है जिसके gown पर कुछ flowers बने हुए और वो अपने छोटे से गरीब से गर में रहती है उसके बीमार बिटे के साथ में वो रहती है तो उसकी help करनी है ये स्वैलो बर्ड उस statue की तलवार में से रूबी निकाल कर उस lady को देने गया तो statue के कहने पर जब ये bird रूबी देने जा रहा था तो इसने देखा कि रास्ते में कुछ old jews bargaining कर रहे थे आपस में अब रूबी उसने दी उसके बाद उस बीमार बच्चे को अपने पंकों से हवा की और रूबी देकर जब ये वापस लोटा तो वापस आकर ये थोड़ा गर्म फील करने लगा सर्दी के मौसम में भी ये गर्म पील करने लगा क्योंकि उसने अच्छा काम किया था तो उसे गर्मी मिल रही थी अच्छा तो अब उसे एजप्ट जाना था तो हैपी प्रिंस को बताता है कि एजप्ट में क्या क्या होगा तो happy prince उस bird से बूलता है कि मत जाओ अभी मत जाओ पिर एक और काम कर दो वो ये तुमसे और help चाहिए यहीं रुख जाओ मेरी help करो तो वो बताता है कि city में एक young playwright है एक young dramatist जो छट पर अपने कमरे में सर्दी में काप रहा है तो उसे अपना play खतम करना है क्योंकि उसे एक theater director को देना है नेकिन सर्दी बहुत है वो लिख रही पारा तो जाकर उसकी भी help कर दो Speller bird मान जाता है यह एक और रात यहां पर रुख जाता हूं उसने क्या किया happy prince की आँखों में से एक आँख में से वो नीलम का पत्थर नोच लिया और उस play right को जाकर देखी आया अपकी बार जब वो लाटकर आया तो उसने अपकी बार prince से विदा लेने की कही तो prince ने उससे कहा कि यह मेरी दूसरी आँख में जो पत्थर है जो मोती लगा हुआ है वो एक छोटी सी match girl को दियो आपलीज इसी town में रहती है एक छोटी बच्ची थी जो matches बीच रही थी गली के कोने पर उसके father ने उसे ज़्यादा पैसे ना लाने पर पीटा और उसके matches नीचे गिर गए तो उसकी भी help कर दो तो अगर help नहीं करोगे तो वो बैचारी पिटेगी अब swallow bird मान गया फिर से मान गया उसने उस blind prince के statue के साथ रहने का हमेशा रहने का पैस्दा किया वो prince के shoulder पर बैट गया और Egypt की बाते करने लगा फिर वो town में घूम कर आया और prince को बताया कि एक तरफ तो रच लोग अपने शादियां कर रहा है और दूसरी जरफ घरीब लोग भूख से मर रहा है उन्हीं के दरवाजों पर दो यंग बच्चे थे दो यंग लड़के थे जो ब्रिज के नीचे खुद को गरम रखने की कोशिश कर रहे थे तो एक वाच्पन वहाँ पर आया और उन दोनों को भगा दिया ये सारी बाते सुनने की बाद में हैपी प्रिंस के स्टैच्यों ने कहा कि मेरे उपर जो गोल्ड की परद चड़ी है वो भी जाकर इन लोगों में बाट दो अब स्वैलो बड ने वैसा ही किया गोल्ड की शीट्स को वो उन बच्चों में बाट के आया ऐसा करते करते स्टैच्यों अब बसूरश सा लगने लगा था अगली सा डल ग्रे इस टाइप का वो लगने लगा था स्टैच्यों लेकिन वहाँ पूरे टाउन में बच्चों के चहरों पर खुशी आ गई थी, बच्चे गलियों में खेलने लगे थे, अब क्या होता है इसी बीच एक ट्राजडी हो जाती है, सर्दियां बढ़ जाती है और स्वैलो बर्ड उस सर्दियों को सर्वाइव नहीं कर पाता, वो ज स्वैलो का हाट वो दो टुकडों में तोट किया, अगली सुबह टाउन का मेर उस ग्रे स्वैलो को देखता है और उस पैरों में पड़े हुए डैट स्वैलो की बाड़ी को देखता है और टाउन के करप्ट कॉंसिलर्स फैसला करते हैं कि स्वैलो को मैल्ट करके पिगला कर एक नया statue बनवाएंगे मेर बोलता है कि मेरा statue बनेगा तो बाकी के counselors बोलते हैं कि मेरा statue बनेगा Heart professor भी बोलता है कि अब ये statue beautiful नहीं रहा तो ये useful भी नहीं रहा तो workman क्या करते हैं पूरे statue को गला देते हैं, पिगला देते हैं लेकिन वो लोग शौक थे कि पूरा statue पिगल गया लेकिन उस statue का जो heart जो lead का बना हुआ था वो नहीं पिगला अब वो इतना केमती भी नहीं था बहुत कोशिश करने के बाद भी नहीं पिगला तो इन्होंने क्या किया उस heart को कचरे के धेर में फैक दिया जहां पर उस swallow bird की body गिरी हुई थी अब उपर वाले ने खुदा ने अपनी दो angels को भीजा कि जाओ धर्ती से दो most precious चीज़ी लेकर आओ वो angels ने इन दो चीज़ों को लेकर वापस लोटी तो God बड़े खुश हुए भगवान बड़े खुश हुए इसके बाद उस happy prince और swallow bird को जन्नत में भेजा गया उनकी sacrifice के लिए इसी के साथ में दोसरी ये story खतम होती है इस work में beauty और morality को दिखाया गया आसकर वाइल ने इस थर्टिसिजम, art for art's sake और दूसरी दरब Victorian age की poverty, inequality, greed को दिखा कर Victorian England को criticize भी किया है आसकर वाइल ने ये story उन्होंने अपने बच्चों के लिए लिखी थी ऐसे ही सुनाने के लिए लेकिन ये popular हो गई ये एक fairy tale है जिसमें थोड़ा सा realistic touch भी दिया है उन्होंने आसकर वाइल ने तो I hope आपको ये story समझ में आई होगी आज की वीडियो में बस इतना ही